Dhanteras का त्योहार धन और ऐश्वर्य के देवता कुबेर जी की पूजा के लिए विशेष रूप से मनाया जाता है। मान्यता है कि इस दिन भगवान कुबेर की आराधना करने से आर्थिक समृद्धि और उन्नति मिलती है। देश भर में कुबेर जी के कई प्राचीन मंदिर हैं, जहां हर साल भक्तों की भारी भीड़ उमड़ती है। Madhya Pradesh में कुबेर जी के तीन प्रमुख मंदिर स्थित हैं। पहला मंदसौर का प्राचीन गुप्तकालीन मंदिर है, जो 1300 साल पुराना बताया जाता है। यह मंदिर खिलचीपुरा में है और यहां पहुंचने के लिए भक्तों को मंदसौर शहर से यात्रा करनी होती है। दूसरा मंदिर Ujjain में है, जो महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग के निकट स्थित है। तीसरा मंदिर Khandwa का है, जो इंदौर से 78 किलोमीटर की दूरी पर है और इसे सबसे लोकप्रिय माना जाता है। Uttarakhand में भी कुबेर का प्राचीन मंदिर है, जो Almora जिले से लगभग 40 किलोमीटर दूर है। यह मंदिर एक पहाड़ी चोटी पर स्थित है और हर साल Dhanteras और दिवाली पर यहाँ भक्तों की भीड़ लगती है। भक्त नैनीताल या Almora से स्थानीय बस या निजी वाहन के जरिए इस मंदिर तक पहुंच सकते हैं। Gujarat के Vadodara में कुबेर भंडारी मंदिर है, जो नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। यह मंदिर 2500 साल पुराना है और यहाँ Dhanteras और दिवाली पर भक्त धन संपत्ति का आशीर्वाद मांगने आते हैं। मान्यता है कि जो भी भक्त इस मंदिर से मिट्टी लेकर अपनी तिजोरी में रखता है, उसके घर में देवी लक्ष्मी का निवास होता है। Tamil Nadu में Chennai का श्री लक्ष्मी कुबेर मंदिर खास है, जहां Dhanteras के दिन विशेष दर्शन होते हैं। यह मंदिर वडालुर में स्थित है और इसे दुनिया का एकमात्र ऐसा मंदिर माना जाता है जहां कुबेर और लक्ष्मी की मूर्तियां एक साथ स्थापित है। इन सभी मंदिरों में भक्तों की आस्था और संपूर्ण कुबेर जी के प्रति स्पष्ट दिखाई देता है। Dhanteras के मौके पर ये मंदिर विशेष रूप से सजते हैं और भक्तों की आस्था को और भी बढ़ाते हैं।